हेलो एंड वेल्टॉम टो ऐसे अगर सकते हैं तो उसके स्टाटेजी के बारे में बात कर रहे होंगे प्लस क्या-क्या हमारे पास चैनेजेज आएंगे स्टाटेजी के दोरा उस बारे में भी हम लोग बात कर रहे होंगे तो सबसे पहले हम लोग डिसकस करेंगे कि क्या-क्या हमारे पास में स्टाटेजी होना चाहिए जब हम स्टाटेजी कर रहे हो सबसे पहला point अगर मैं बात करूँ सबसे पहला and most important point वो है आपका know your syllabus आपको आपका syllabus पता होना जरूरी है सबसे पहला दिन, preparation का सबसे पहला दिन आप अपना syllabus डाउनलोड करो अब जब आपने syllabus आपका डाउनलोड कर दिया यानि कि आपने preparation करना शुरू कर दिया यह बात आप आप याद रखना syllabus आप आपका डाउनलोड करो syllabus डाउनलोड करने के बाद क्योंकि आप mathematics background के student हो जो physics वाले हैं, physics background के होगे जो chemistry वाले हैं यार सबने graduation कर रखा है या फिर graduation final year में है यार फिर graduation second year में होगे mostly जो jam का preparation करते हैं तो उन्हें थोड़ा बहुत अपने topic का idea होगा मैं mathematics वालों के बात करता हूं आपने syllabus देखा syllabus में आपके पास में तीन topic ऐसे मिने जिहें आप जानते हो उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको पता है काफी master नहीं हुआ आपने topics में पर आपको थोड़ा बहुत ज्यान है उसके बारे में लाइक आप जानते हो लिए analysis हाँ यार सुना सुना लग रहा है आप कहो के हाँ यह तो सुना सुना लग रहा है topic थोड़ा बहुत मुझे पता है ठीक है यार चलो linear algebra हाँ यह भी मुझे पता है integral calculus हाँ यह भी मुझे पता है आपका होगे तब इनमें से आप चूज़ करना जो भी जिस topic से आप familiar हो पहले एक बार पढ़ चुके हो कैसा पढ़ा है कितना पढ़ा है matter नहीं करता है थोड़ा बहुत आप जाखते हो काफी है तो उसमें से सबसे ज्यादा comfortable आप किस topic में दिखते हो मैं consider काफी चाहता हूँ किया आप linear algebra में थोड़ा ज्यादा comfortable लगते हो ठीक है इन comparative बाकी सारे topics में ठीक है चलो अब आपने linear algebra को consider कर लिया आपका सबसे पहला topic जैसे ही आपने linear algebra को consider करा syllabus देखने के बाद syllabus को आप अपने अच्छे जगह में चिपका लिए ठीक है फिर हम लोग linear algebra कर रहे हैं सबसे पहला topic हमारा अब आप linear algebra का एक standard book खर देरो अब standard books बोले तो standard books का मतलब कोई भी book नहीं किसी भी writer का book हमें देरेना है जो foreigner writers का book है हमें उन्हें ही डच करना है अगर आप linear algebra का book में से पुछो तो मैं बताऊंगा कि आप फ्रेटोबग का book खर दो या फिर आप आप मन कुझ का book खर दो फ्रेटोबग का book सबसे अच्छा है यार Hoffman कुझ में पोड़ा ज्यादा अगर आप अभी एक standard को खर दिले के बाद आपको करना क्या है जो जो syllabus में हमारे topics हैं उन topics को हमें इस book से पढ़ना है सबसे पहला चेक्टर अगर आपका है vector spaces vector spaces के कुछ sub topics होंगे तो vector spaces के जितने भी sub topics हैं आप इस book से पढ़ोगे जितने भी books आप आप में बूस करते हैं उस book से पढ़ोगे books पढ़ने के बार आप particular एक definition को देख रहे हो simple समय example दे रहा हूँ आप उस definition के सारे lines को अच्छे से समझो समझ में नहीं आरा है आप YouTube पर आजाओ आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो जहां पर मैं विडियो डालना अच्छे से सुरू कर चुका हूँ like topic wise video आपको serially सारे विडियो दो किर जाएंगे आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो आप बाकी सारे चैनल को विजिट कर सकते हो काफी सारे YouTube में lectures है उन्हें आप देख सकते हो उसके बाद suppose आपने वेक्टर स्पेस को पढ़ रहे हुआ अब आपके पास में कुछ theorem साया अब आपको करना क्या है अब आपको पता है यह theorem important होने वाली है theorem को पढ़ लो सारा कुछ समझ में आ गया है अब आपको notes बनाने है यार यह बात हाना सबसे important point में पताने जा रहा हूं अब आपने theorem पढ़ने अब आपको notes बनाना है example के साथ suppose आपने वेक्टर स्पेस का जो सब स्पेस प्रोब करते हैं by one step test आपने वो theorem पढ़ा theorem को पढ़ लेने के बाद उसके कुछ examples लिख लिख लो अपने note copy में वो जो examples और theorem थोड़ा अच्छे होना चाहिए जो भी questions आप लिख लगए क्योंकि अगर आपने वो लिख लिख लिया तो बाद में जब आप copy पढ़ लोगे आपना तब आपको example के साथ में चीजे समझ में आना लेगेगी और अगर आप example के साथ में पढ़ोगे तब आप pasture papers को देखोगे तब भी आपको उतना tough नहीं लग रहा होगा यह बात आप जहां रठना अच्छा आपने notes बना लिया किसी एक particular topic है सब्सक्राइब आपने vector space को अच्छे से पढ़ लिया उसके बाद आपने notes बना लिया with example अब आपको जाना है past year papers की और उससे पहले हमें past year papers को नहीं देखना है हम syllabus को already देख चुके हैं हमें पता है कि कहां से questions आने वारे हैं अब अगर हम directly past year papers को देखेंगे तब हम demotivate हो जाएंगे because past year papers में थोड़ा बहुत typical questions तो होंगे और अब हमें कुछ पता नहीं है हम पहले दिने उठाके past year papers को पढ़ेंगे महीं pretty motivate हो जाएंगे और बोरेंगे कि नहीं यार हमसे ना उपाएगा वो काम हमें नहीं करना है हम पहले पढ़ेंगे चीजों को अच्छे से उसके बाद past year papers को देखेंगे उसके बाद उधर हम झाकने जाएंगे तो यार past year papers को देखो तब आप देखना कि 50-60% आपके questions और नहीं हो रहे होंगे वो सब के साथ में होता है past year papers को अब आप देखोए तो 50-60% questions आपके solve नहीं हो रहे होंगे हाँ एक और बाद past year papers को आपको साए topics कर नहीं देखना है जिस particular topic को आपने त्यारी कर लिया है जिसका आपने notes बना लिया है अब आपको उसका देखना है अब आप उसे पुछोगे कि उसी particular topic का past year papers मुझे कहां मिलेंगे यार अभी market में काफी सारे डुक ऐसे available हो चुके हैं जहां पर आपको topic wise past year papers में जाएंगे तो उससे आप खरे देखना और उसके बाद वहां से आप past year papers को देखना तब देखना आप 50-60% question आपने solve नहीं हो रहे हैं तब आपको करना क्या है वहां पर solutions में given नहीं books लें तब आपको थोड़ा सा time और देना है इन questions के उपर जाना है और देखना है यार कि इन questions को कैसे approach किया जा रहा है कौन सा theorem लगाया जा रहा है अगर आपको पता है अच्छी बात है अब approach को देखो किस approach से उस question को solve किया जा रहा है उसके बार आप चीजों को समझो और जो भी आपने समझा अब अपने language में जाके nots copy में उसे लिख दो with example जिस भी question का था जिस भी particular एक कोई term है जो आपको नहीं पता है उस चीज के बार में लिख दो अपने note copy में कोई एक particular formula है जिसके बार में आपको नहीं पता था तब आप उस note copy में जाके अपने notes में उसे mention कर सकते हो आप अगर इस तरीके से अपना notes prepare करते हो इस तरीके से अपना परगान जारी रहते हो तब आपका definitely jam क्या कोई भी competitive exam आपका qualify हो सकता है हाँ एक और बात है एक टेस्ट टेस्ट देने जरूरी है आप चाहे जितने भी intelligent क्या आफे talented क्यों नहीं हो उस तीन घंटे में अच्छे बार इंसान का health खराब हो जाता है क्यों because of nervousness हमें अनाफट करने के आत्त नहीं बनी रहती है तो अगर आप टेस्ट नहीं दे रहे हो तो आप बहुत बड़ी कल्दी कर रहे हैं आपको unit wise test भी देने है most important आपको full length test देने है ठीक है यार सबसे पहले आपको topic finish करने के बाद आपको unit wise test देने है अब आप पूछो के कहां मिलेंगी unit wise test देखो या सभी को बता है काफी जगर freely available है unit wise test आप उस बड़े platform में जाके वहां पर test दे सकते हो या फिर आप हमारे platform को भी visit कर सकते हो हमारा एक telegram channel है जहां पर हम unit wise test भी provide करते हैं साथ में assignments भी देते हैं और unit wise test का solution भी देते हैं Link description में है आप जाके वहां से टेलिग्राफ गूर्म हमारा जोइंट कर सकते हो ठीक है वहां से आपको unit wise test तो अब वह बात हमारा unit wise test या फिर फूल लेंड टेस्ट के बाराद अब यार आप पुछोंगी full length test हमें कब attempt करना चा ठीक है अच्छा एक और most important बात बात यहीं कि revise suppose आपने linear algebra को अच्छे से कर लिया ठीक है अच्छे से कर लिने के बाद अब आप suppose real analysis को पड़े हो अब आप real analysis को सेम procedure अप्लाई कर रहे हो अब आप real को पड़ रहे हो बट आपको अभी linear algebra को छोड़ नहीं देना है देखो या इसी तरह के से आपको repeat करते हो जाना है जब आपका विनेयर और यह दोनों complete हो जाए तब आपको इसाट पकड़े हो इंटिक्रेंट के लिए तब आपको क्या करता है सब्दा में वही एक दिन निकालना है जहां पर आपको दोनों topics को फिल से देखना है तब आपका क्या होगे यह चीज जरूर अप्लाई करना या यह आज के जो वीडियो है सबसे जब्राइंप्रेंट आपका यही है और मैंने आपको तरिका में बताया कि आपको कैसे रिवाइस करना है अगर आप इन सारे चीज़ों को follow करते हो तो mostly chances आपका बन जाता है कि आप exam qualify कर लोगे अ होगे तब हमारे पास में क्या-क्या challenges आ सकती है क्या-क्या strategies है हमने देख लिया अब देखेंगे challenges को और काफी अच्छी समझेंगे कि challenges को हम लोग कैसे अब किसी पर्टिकुलर बुक को आप पढ़ रहे हो वहां से थियोरम करेक्टर रहे हो नोट्स बना रहे हो काफी लंबा प्रोसीजर है और उसमें टाइम भी काफी ज्यादा रगता है और अगर आप यसी फाइनल यार्की स्टुडेंट हो तब आपके विंटर्म एंट से ये सारे चीज आती रहती है और उसमें ट्र में लेष ले इस बना रहता है ये बात टूर और ऑगर आप सेकेङर में हो, याँ तब आप इस वज़े से नहीं करते हो यार कि पता नहीं मैं अपले फिल प्रसरण कर पाई या नहीं है रैट जूना नहीं हैं हम लोग यह हो गया नेक्ट बात करते हैं लेस मोटिवेशन प्लस सेल्फ डाउट यह सारे स्टूडट को होता है कि धीरे धीरे आपने पहले दिन जोर के जोर लगा कि में दस घंडे मेनत करा दूसरे दिन आठ गंटा थिस्रे दिन शे खंटा चौथे दिन चार गंटा पांच दिन बन्द। मोटिवेशन गया, उड़ गया मोटिवेशन आपका, प्लस साथ में आपने पास्टेर पेबर्स को उठा कर देख लिया तो आपके पास में यह आ गया, सर्फ डव्ट सबक्यमन में होता है और स्पेशली जो सर्फ स्टडी कर रहे होते हैं उनके मramento्य जरूर हुथ होता यार वह सारे ग को पूर को है कर रहा है को एक सिर्फ अप्राइद के प्रम रहे और यह कि आपको रिसोर्स पर बिलीव नहीं कर रहे हो यही बात है सेल्फ डाउट का यही एक रूट कॉसे यार कि आपके पास में भी सेम प्रेवर है और आज कल तो सारे कोचिंग इस्ट्टिवूट के में आपको अवेलबर हो जाते हैं वह सारे आपको पता है कि कहां मिल ज तो सारे कोचिंग इस्टूट के में आपको मिल जाते हैं जो मैंने आपको बताया कि आपको कैसे नोट्स बनाना है आप उसी में फोकस करना और अगर कहीं कोई फ्रेंड बढ़ रहा है तो उसे आप ले सकते हो तो सब्डाउट तभी कतम होगा जब आप अपने मैट्रियल पर को सुझा लिया ठीक है टाइम मैंजमेंट इस्टू को सुझा लिया और आप अपना बिलिफ स्ट्रॉंग को स्ट्रॉंग कर लेते हो तब आपका मोटीविशन भी बढ़ जाता है आप स्वाल कर लेते हो आप मोटीवेट हो जालोगे अच्छा अब बात करते हैं कंसिस्जे का मन नहीं करता है तो इस वजह से हमारा कंसिस्टेंसी ब्रेक हो जाता है हम कंसिस्टेंट नहीं हो पाते हैं और जैसे ही हमारा कंसिस्टेंसी ब्रेक हुआ तो वापस से उसी मोमेंटम में आने में हमें काफी जादा दिन हमारे वहीं पर बरवाद हो जाता है इस बात पर ध आप छे बजे उट रहोगे कोई बात नहीं यार आप सारे छे बजे से स्टार्ट करोना तो इस बात को अधियान रखना है और कंसिस्टेंट तभी आप हो पाओगे जब आपके अंदर से साइफ डाउट कर जाएगा आप रहोगे आप इसको सुझा लोगे राइट नेश्ट अब यह बात सच है प्रोपर गाइडेंस हमें नहीं बिल पाती है आज कल डिजिटल जमाने के चकर में काफी सारे यूटिवर्स हो गये हैं और काफी सारे आपके पास में इंफोर्मिशन है आप किसी भी पर्टिक्लोर वन को एक बंदे को एक टीचर को फोलो नहीं कर रहे ह तब हरे टीचर अलग-अलग समका अप्रोच अलग होता है और याउट करिंग कहीं के नहीं रहे सबके सुन रहे हूँ सब का कोलो करने के को अब कहीं के लेत पुदिडइयर और ऑंका प्रोपर गाइडेंस हों पाता है फिर से टीवेटिवेटिविक्स करता या टीट कि क्योंकि यार एक चीज़ आप धिहान रखना हां अगर जैसे गाइडेंस का बात आया तो मैं एक और चीज़ बात करना चाहँ हूँ आप किसी टीचर से इंट्रेक्शन नहीं हो पा रहा है कोई बात नहीं आप हमारे डिस्क्रिशन गूरूप में आ सकते हो वहाँ पर काफी सा सब्सक्रिशन जो प्रोड़म है मैं उसका वीडियो सुल्शन आपको प्रोड़ा वाइड कर देता हूँ नेक्स्ट बात यह है अगर आप किसी भी स्टुडेंट को जानते हूँ जो आपके सेनियर हो सकते हैं आपके क्लासमेंट हो सकते हैं जो पहले इस एक्जाम को दे क्योंकि एक बात आप हमेशा या लगमा यार जो successful इंसान है उनसे आपको सिखना चाहिए कि क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए और जो unsuccessful जो failure इंसान है उनसे आप हमेशा सिखो कि हमें ये सारे चीज़ें नहीं करनी चाहिए और एक failure इंसान, एक failure student जो अलड़ी fail हो चुका है वही आपको बता सकता है कि आपको ये सारे करतियां नहीं करनी है तो सबसे पहले उन पे focus करो कि आपको क्या नहीं करना है तो आप दोनों टाइप के students से जाके मिल सकते हो वहीं से आपको proper guidance देना सुरू हो जाएगा आपको कोई particular एक teacher का ज़रूरत नहीं है आप अपने जो senior हैं आप उनसे बात कर सकते हो जो दी ग्रासमेंट है जो पले दे चुके हैं आप उनसे बात कर सकते हो तो ये को आपका proper guidance का बात अब आते हैं time management इसू को देखो या time management इसू आपका तभी बना रहेगा जब ये सारे factors आपके सही रहेंगे नहीं बात self doubt अगर आपको belief है अपने उपर अपके जो steady material है आपने बना रखा है उनके उपर आपका belief system strong है तब आपका motivation बना रहेगा जैसे ही motivation बना रहा तब आपका consistency बना रहेगा मिस हो भी जाता है तब आप तीसरे दिन उसको cover up कर लोगे लाइक आपका examination start हो रहा है फाइनल सेंका तो यार ओवियस सा बात है दस से बंदर दिन आपके उड़ी आएंगे समझ में नहीं आएगा अगर आपके पास में self-doubt और motivation की कमी नहीं होगी तो यह सारे factors mostly आपके exam के आड़े आते हैं जो यह मैंने challenges आपको बताया I hope यह वीडियो आपको अच्छा लगा हूँ अगर आपको थोड़ा भी informative यह वीडियो लगा है तब आप अपने friends याफे classmates के साथ यह वीडियो शेर कर सकते हो साथ में आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो लाइक भी कर सकते हो और कमेंट सब्सक्राइब में बता भी सकते हो कि आपको यह वीडियो कैसा लगा